यूपी में लगातार अपराद और अपरादी बढ़ते जा रहे हैं लेकिन पुलीस बीन पर काबू करने के लिए लगातार अभियान चला रही है इसी के मद्दे नजर डगैती की घटना को अंजाम देने जा रहे बदमाश और पुलीस के बीच मुद्बेड हो गई इसमें पुलीस की गोली से एक बदमाश खायल हो गया और दो को गिरफतार कर लिया गया वहीं दो बदमाश मोके से भागने में काम्याब हो गये पुलीस की गाड़ी पर भी गोली लगी है जिसमें वे सभी बाल बाल बच गये पकड़े गई बदमाश 30 अगस्त को डगैती की गटना को अंजाम दे चुके हैं खायल बदमाश को चार के लिए जिला अस्पताल में भरती करवाया गया है एस्पी सीटी अंकित मित्तल ने बताया कि एस ओजी और गल शहीद पुलीस को सूशना मिली थी फिलाहाल पुलीस ने मामला दर्ज कर कारवाई शुरू कर दी है एक फायर जो है थाना गल शहीद पुलीस की जीप पर भी लगा है पुलीस दोरा आत्मरक्षार्थ जब जब जबावी फायरिंग की गई तो उसमें से एक गोली एक अभ्युक्त के पैर में लगी है जब उन्हें दोड़ाकर दमकी देकर और डराकर पकड़ा गया तो उसमें से दो और अभ्युक्तों को गिरफ़तार कर लिया गया है पुल पांच लोग थे बाकी के दो लोग बागने में काम्याब रहे है अभी तक तीन अभ्युक्तों की रफ्तारी की गीए जिसमें से एक अभ्युक्त गायल है उनकी जब जामा तलाशी ली कई और दोराने हस्पताल जब उन्हें ले जा रहे थे तब उसकी जामा तलाशी में से उसके पास एक आधार काड़ बरामद हुआ है जिससे उस अभ्युक्त की 30 अगस्त को जो थाना गल्चे छेतर अंतरगत अनिसुर रह्मान के घर जो डखेती भी पड़ी थी उसमें से जो वादी का अधार काड़ गया था उसकी बरामत की हुई है जिससे उसकी इस गटना में सनलिपता की पुष्टी हुई है बाकी दो लोगों से बातचीत की गई है उसमें से एक और अभ्युक्त इस गटना में शामिल था कुछ लोगों के और नाम आये हैं जिनकों की शीगरी गरफतार किया जाएगा इनके पास से जैसा कि मैंने बताया कि गटना में जो लूटे गए थे 20,000 रुपे वादी का अधारकाट, तमंचा, जिन्दाकार तूस, खाली खोके, मोबाइल फोन और दो चाकु बराम दूँआएगा जैबीडी बैंक्वेट्स लाए हैं इंक्रेडिबल मैरिज पलेस राजगराना और फिनेस्ट बैंक्वेट हॉल जोती गार्डन वोल्ड-class catering, centrally air-conditioned, lush green lawns, state-of-the-art lightning अपर्फेक्ट वेन्यो फो वेडिंग, लाँचिंग और पार्टी राजगराना और जोती गार्डन अजे बीडी बैंक्वेट्स एंटर्प्राइज ऐसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बैल आइकन को ख्लिक करें हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें घंदेवारी